नमस्कार दोस्तों, MP Online CSE, Business Training के इस चनल पर आप सभी का स्वागत है जैसा कि आपको पता है कि इस चनल के मातन से लगाता है हम आपको ग्रामीन डाक सेवक यानि कि GDS से संबंदे जांकारी देते रहते हैं आज के वीडियो में GDS के बारे में आपको यह चांकारी देने आया हूँ कि अब GDS की जो भरती है यानि कि ग्रामीन डाक सेवक की जो भरती है वो साल में दो बार आएगी जी हां यानि कि दिसंबर माहे में भी आएगी और जुलाई माहे में भी आएगी दिसंबर और जुलाई इन दोनों महीनों में GDS की पूश्ट आएगी अब आपका सवाल अधितलों का यही होता है कि सर यह विकेंसे हर 6 महीने में कैसे आ सकती है तो आज के वीडियो में इसी बात का जवाब देने आया हूँ साथ ही साथ एक और चुछ यह बताना आया हूँ कि किस प्रकास से वेटिंग लिष्ट आना स्टार्ट हो गई है और क्यों यह वेटिंग लिष्ट आ रही है GDS के लिए यानि की ग्राविन डान से बात की तो यहां पर होता यह है कि माल लो आपने जो फॉर्म बढ़ रहा है उस फॉर्म के लिए उस प्रिफरेंस के लिए लाइक आपने कोई एक इस्थान अपने बीजा राड़ी करके कोई एक पोस्ट ओफिस है इस पोस्ट ओफिस में सपोस्ट तीन पोस्ट निकली थी यह BPM या BPM या किसी भी प्रिटार की जो आपने GDS है उसके लिए टोटल तीन पोस्ट यहां पर निकली गी थी लेकिन अब वहां के लिए चितने लोगों ने भारा है उसमें से सिलेक्शन होगा सपोस्ट पांच ल लोगों को बाद के लिए रखा जाएगा अगर मालो इन तीन में से किसी का सिलेक्शन नहीं होता है किसी कारण से या तुमके डॉक्मेंट फरजी निकलते हैं या इन्होंने जब फोम भारा था आगदन किया तर बिनोंने डॉक्मेंट के समय पे सही जानकारी नहीं भरीती जिसकार से डीवी में रिजेक्ट होजाते हैं तो बाद में जो बाकी की दो लोग रहेंगे उनका सिलेक्शन में उनका नाम अगली लिस्ट मेंगा वेटिंग लिस्ट मेंगा तो यहां पर जो रीजन होता है अगली लिस्ट आने का या वेटिंग लिस्ट आने का या दुब उनको 100% डाल के बढर देते हैं पॉख उनको पड़ाो सेलेकशन होना नहीं लेकिन छो कि यह जो लिस्ट तियार होती है वो लिस्ट किस पर厄 से तैयार होती है जो इनके प्राइब नंबर्स क उते हैं इसकार से नम नाम एक है जाता है और यह जो पोश्ट खाली रह जाती है इसी पोश्ट को भरने के लिए अगली recruiting लिस्ट आती है और अगर माल्मों किसी कर्ण से बेटिंग लिस्ट के बाद भी वो seat, वो जगर खाली रह गए तब आपके लिए फिर से vikences की आएदी तो यही process आपकी लगादार चलती रहती है, साथ ही साथ बहुत सार ऐसे लोग होते हैं जो retirement लेते रहते हैं, बहुत सार ऐसे लोग होते हैं, जो बीच में काम को छोड़ देते हैं, जो आप जिनको नहीं करना होता है, तो इस प्रकार से जो place उनकी खाली होती है, जो जगह उन परसेंट में भी आएगी, तो यह दोनों परसेंटेज में भी सिलेक्सर हो गए हैं, तो उसका कारण ही रहता है कि अगर माल दो, आपने जिस preference के लिए जिस जगह के लिए आपने form भरा है, उस जगह पर केबल वही लोगों ने form भर हैं, जिनकी percentage कम थे, तो उनकी कम percentage में सिल प्लस है, अगर आप पास भी हैं, तो यह form को जरूर बढ़ें GTS का, क्योंकि GTS form भरने में कोई charge लगता नहीं है, और in case अगर आपने कोई ऐसा preference चुल लिया है, जहां पर और अधिक लोगों ने, या अधिक percentage वाले लोगों ने form नहीं भरा है, तो आपके selection के chances हो सकते हैं, December तक अगर माल में यह form आता है फिर से, तो आपके 35% हो, चाहे आपके 45% हो, आपको इस form को जरूर भरना है, आपको यह नहीं सोचना है, भाई में तो 35% में मेरे selection नहीं होगा, आपको preference ज़्यादा से ज़्यादा चुननी है, जो जड़े आप चुन रहें, वो ऐसी चुने, जहाँ पर आपको लगते हैं कि ज़्यादा लोग वहाँ पर फॉर्म नहीं बरेंगे, तो इससे आपको सेलेक्शन के चांसे बढ़ सकते हैं, तो इसलिए आपको ज़्यादा से जबचाए, आपको 30% हो चाहे, 35% हो चाहे, आपको 40% हो, आपको form को फिल आप जरूर करना है, इस form को बढ़ते साना अजरा आपको computer certificate किया बसकता है, इसके अलावा, आपको MS Office की computer certificate किया बसकता है, आपको computer basic की बसकता है, आपको advanced computer certificate किया बसकता है, हमारी सहता है प्रयाग दास्तोमर computer education, जो online घर बैटे ही आपको computer certificate प्रोवाइड करवाती है, इसके लिए आपको app करें और जो भी certificate आप लेना चाहते है, उस certificate को select करें और इसको join करें, और आपका certificate जो आपको by mail भी मिलेगा, और उसके hard copy भी आपको by post घर भी बेची जाएगी, आसा करता हम आज का वीडियो आपको पसंद आया हुगा, मिलते हैं, अगले वीडियो में ऐसी ही चान करें के स आप आता है झाल